भक्तों, नवरात्रि का पर्व माँ दुर्गा को समर्पित है। नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा के भक्त व्रत रखते हैं और उनकी पूजा अर्चना करते हैं। नवरात्रि का पर्व साल में चार बार आता है। चैत्र नवरात्रि, शरद नवरात्रि, आषाढ़ गुप्त नवरात्रि और माघ की गुप्त नवरात्रि। इन सभी नवरात्रि में से चैत्र और शरद नवरात्रि का खास महत्व है। माघ और आषाढ़ माह में आने वाली गुप्त नवरात्रि के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है। गुप्त नवरात्रि में भी माँ दुर्गा की ही पूजा होती है, लेकिन इसे गुप्त तरीके से किया जाता है। मान्यता के अनुसार चैत्र और शारदीय नवरात्रि में सात्विक और तांत्रिक दोनों प्रकार की पूजा होती है, लेकिन गुप्त नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा भी गुप्त तरीके से, अर्थात इस दौरान तांत्रिक क्रियाकलापों पर ही ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। शारदीय और चैत्र नवरात्रि की ही तरह गुप्त नवरात्रि में भी कलश स्थापना की जाती है। तो आइए जानते हैं साल 2023 में माँ की गुप्त नवरात्रि कब पड़ रही है, कलश स्थापना का मुहूर्त, पूजा विधि। मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साल 2023 में गुप्त नवरात्रि 22 जनवरी 2023 दिन रविवार को शुरू हो रही है और इसकी समाप्ति 30 जनवरी 2023 दिन सोमवार को है।
घट स्थापना का मुहूर्त सुबह नौ बज के सत्तावन मिनट से सुबह दस बज के चौवालीस मिनट तक, कुल अवधि सैंतालीस मिनट की। घट स्थापना के दिन अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बज के दस मिनट से दोपहर बारह बज के बावन मिनट पर। घट स्थापना मुहूर्त प्रतिपदा तिथि पर है। घट स्थापना मुहूर्त द्विस्वभाव मीन लग्न के दौरान किया जाएगा। प्रतिपदा तिथि का प्रारंभ 22 जनवरी 2023 को सुबह दो बज के बाईस मिनट पर और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 22 जनवरी 2023 को रात्रि दस बज के सत्ताईस मिनट पर। मीन लग्न का प्रारंभ 22 जनवरी 2023 को सुबह नौ बज के सत्तावन मिनट पर हो रहा है और मीन लग्न की समाप्ति 22 जनवरी 2023 को सुबह ग्यारह बज के तेईस मिनट पर।
माँ की गुप्त नवरात्रि का पारण 30 जनवरी दिन सोमवार को किया जाएगा। पारण का समय सुबह दस बज के ग्यारह मिनट के बाद है। नवमी तिथि की बात करें तो नवमी तिथि का प्रारंभ 29 जनवरी 2023 को सुबह नौ बज के पाँच मिनट से और इसकी समाप्ति 30 जनवरी को सुबह दस बज के ग्यारह मिनट पर है।
है।
गुप्त नवरात्रि पूजा विधि। इस दिन व्रती सुबह जल्दी उठकर स्नान करे और साफ कपड़े पहनकर पूजा के लिए सबसे पहले माँ की एक प्रतिमा या चित्र मंदिर में रखे। माँ की इस तस्वीर को लाल रंग के वस्त्र पर रखे और माँ पर लाल रंग की चुनरी चढ़ाएं। एक मिट्टी के बर्तन में जौ के बीज बोएं और नवमी तक हर दिन इसमें पानी का छिड़काव करें। पूर्ण विधि के अनुसार शुभ मुहूर्त में कलश स्थापित करें। इसके लिए पहले कलश में गंगा जल भरें, उसके मुख पर आम की पत्तियां लगाएं और ऊपर नारियल रखें।
कलश को लाल कपड़े से लपेटे और कलावे के माध्यम से उसे बांधे। अब इसे मिट्टी के बर्तन के पास रख दे। फूल, कपूर, अगरबत्ती, जोत के साथ पंचोपचार पूजा करें। आखिरी दिन दुर्गा पूजा के बाद घट विसर्जन करें। इसमें माँ की आरती गाएं, उन्हें फूल और चावल चढ़ाएं। इसके बाद वेदी से कलश को उठाएं। गुप्त नवरात्रि दस महाविद्याएं। माँ काली, तारा देवी, त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माता छिन्नमस्ता, त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माता बगलामुखी, माता मातंगी, कमला देवी। अष्टमी या नवमी को दुर्गा पूजा के बाद नौ कन्याओं का पूजन करें और उन्हें तरह तरह के व्यंजन, पूड़ी, चना, हलवा का भोग लगाएं। अंतिम दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा करें और व्रत का पारण करें। पहले दिन के पूजा को शैलपुत्री पूजा कहते हैं और यह पूजा नौवें दिन तक जारी रहती है, जिसे सिद्धिदात्री पूजा कहा जाता है। पहले दिन से नौवें दिन तक माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा होती है। कई लोग गुप्त नवरात्रि के दौरान फलाहार रखते हैं। दुर्गा चालीसा का सुबह और शाम के समय जाप करने से सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। हर जगह माँ दुर्गा की प्रतिमा स्थापित की जाती है।
जय माँ दुर्गा।